तो शंख ध्वनि के साथ आज का ये ब्लॉग शुरू होता है और मैं मनीषा आप सबको मेरे इस ब्लॉग में स्वागत करती हूँ। जैसे कि आप सबको समझ में आ ही गया होगा कि मेरे घर में पूजा है, इसलिए मैं गेंदे के फूलों से मैं ये डेकोर कर रही हूँ क्योंकि यहाँ पे ही पूजा होगा। और कौन से भगवान का पूजा कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं, ये मैं बताऊंगी थोड़ी देर में, क्योंकि आज बहुत सारा काम है, इसलिए मैं जल्दी जल्दी ये डेकोर का काम ख़त्म करके फिर गई मैं और मेरे बाबा शॉपिंग करने। फिर किया फ्रूट शॉपिंग, स्वीट शॉपिंग और पूजा के ढेर सारे सामग्री लाने थे। और जल्दी जल्दी आके फिर हम सबको नहा धो के रेडी भी तो होना था, नहीं तो पंडित जी की पड़ती डांट हम सबको, इसलिए जल्दी जल्दी घर आए और फिर हम रेडी हो गए और फिर हो गया शुरू पूजा।
प्रजापति ऋषि अनुष्टपछन्द अग्निर्देवता महाविधि धमे विनियोगं ओं नां नारायणाय श्री विष्णवे ओं नमो।
तो हमारे घर में आज हमने सत्यनारायण का पूजा रखा था, लेकिन पंडित जी ने हमें एक बात बताया जो मुझे लगता है कि मैं आप सबके साथ शेयर करना चाहिए। एक्चुअली सत्यनारायण जी और नारायण जी में क्या डिफरेंस है? तो पंडित जी ने बताया कि नारायण मतलब संपूर्ण विश्व, और भागवत में भी लिखा गया है कि जब कोई नहीं था इस दुनिया में तब सिर्फ नारायण थे, तो सबसे बड़े नारायण है। और सत्यनारायण तो फिर कौन है, हमने पूछा, तब पंडित जी ने बताया कि सत्यनारायण जी है नारायण जी के ही और एक स्वरूप। और नारायण जी का पूजा घर में करने से घर में सुख समृद्धि और शांति आती है, तो इसलिए हमने पूजा किया आज। और नारायण जी के पूजा का जो भोग का प्रसाद है उसका तो स्वाद मुझे लगता है वर्ल्ड फेमस है। जैसे कि आप देख के ही पता चल रहा है कि कितना क्रीमी है, कितना टेस्टी है। मैंने भी बहुत सारा खाया और सबको भी खिलाया। और सबसे बड़ी बात यह है कि मुझे बहुत ये भोग बनाने का मन था और आज भगवान ने दे दिया चांस और मैंने भोग बनाना सीख लिया। और पूजा खत्म होते ही एक लेडी आई जो बहुत गरीब थी और उन्होंने बोला कि शंखध्वनि सुन के मैं आई हूँ और मुझे थोड़ा सा खाना खाना है। तभी पंडित जी ने बोला कि नारायण पूजा खत्म होते ही अगर कोई बिना इनविटेशन के आपके घर आए और खाना खाना चाहे तो मतलब कि पूजा संपन्न हो गया, भगवान खुश हो गए। और ये सुन के हम तो बहुत खुश हो गए और ऐसा लग रहा था कि ब्लेसिंग्स मिल गया और दिल गार्डन गार्डन हो गया। और उसके बाद ही हमारे कुछ गेस्ट आए, सबके साथ टाइम स्पेंड किया, बहुत अच्छा लगा। और फिर मैं मेरे फ्रेंड्स के साथ थोड़ा बाहर गई। और इसी के साथ ही मैं आशा करती हूँ कि आप सबके घर में भी सुख समृद्धि और बरकत आए। और इस ब्लॉग का एंड करने का टाइम आ गया है, तो हम फिर मिलेंगे एक नए ब्लॉग में। तब तक के लिए bye bye, take care and stay happy.